अब हम लोग देखते हैं जे एक्स्पोनेंट क्या है एक्स्कोनेंट होता क्या है। जैसे हम लोग previous class में पढ़ते आएं multiplication, division, addition इस सब का बारे में जो हम लोग पढ़ते हैं आगे हम सभी question में उसका उसका उसके से उसका से उसी तरह से exponent का उसके आगे के class के हमेशा अभा करना परें एक्सपोनें तैसे में हैं, हम इसलिए क्लास्ट पढ़ें थीरी का स्वाइब, फोर का क्यूँट, फाइब का एश्क्वाइब, इस तरह से लिखा राता है, एक कुस्चेन में एक्जाम्पल दे रहा है, थीरी का स्वाइब आता है, तॉम लों क्या करते हैं, थीरी को दो बार क्या है, तो 3 को 2 x 2 x 4, यानि 2 x 3 की 3 की 3, इसका रजल τα एंग, कुसी तरहा से 4 का q है, तो 4 को 3 x 4, या इसका रिचल टाता है 64, फ़फ का शपार है, इसका हुआ है 5×5, इसका रिचल टा है 25, इसमें क्या है 3 को 2 टाइंस इंटूपी 4 को 3 टाइंस 5 को 2 टाइंस इसका सभी का डिजट एका 9 आया एका 64 आया और इसले का 25 आया हम लोग इसी तरह से हम लोग 9th class exponent को रहें कुछ difficult question आया तो हम उसको solve करेंगे यह हम लोग प्रिवियर्स क्लास में इसके बारे में पड़े थी अब हम देखते हैं एक आपको नमबर का फॉर्ट दे रहे हैं एक पावर 10 इसमें A is called base या इसको हम ready can भी बोलते हैं और इसमें N क्या है तो N is called पावर इंडिसे या एक्सपोने एक क्या बोलते हैं बेस बोलते हैं या इसमें पावर इंडिसे या एक्सपोने अब आप इसको समझने के लिए बहुत सारे कुस्टन मिलेंगे हमको difficult question जिसको solve कर रहे हैं क्योंकि 9th class का exponent पर रहे हैं तो इसमें कुछ laws होते हैं जिसके बारे में हम पढ़ेंगे जिए laws of exponent क्या होता है यही आपका laws of exponent इसमें फर्स्ट लॉव है एक के पावर जीरो इस इकवर टू 1 जैसे में फर्स्ट आपका लॉव है एक के पावर जीरो इस इकवर टू 1 यानि कि कि किसी भी नंबर का पावर अगर जीरो हो तो उसका वैलू 1 होगा किसी भी नंबर के पावर जीरो है इसका यह एक वैलू 1 होगा सब्सक्राइब नाच कई तो रूट एप एपंद एप इसको बता है इसका बाथ है इसका बेलु क्या है एक पावर थू नहीं को यह की पावर हून माइं एक फावर मन बाइब तू है कि इससी तरह से अगर रूट 5 तरी कि इसको भी सकते हैं 5 का पाउर 1 बाइ 2 लोग थर्ड थर्ड लोग क्या है तो क्यूब रूट ए इस इक्वाइट टू एक के पावर 1 वाइट 3 जैसे किसी भी नंबर का क्यूब रूट हो तो इसको हम उस नंबर के पावर 1 वाइट 3 लिख सकते हैं यानि कि 5 क्यूब रूट 5 है इसको लिख सकते हैं 5 का पावर 1 वाइट 3 अगर क्यूब रूट 7 है इसको हम लो लिख सकते हैं 7 के पावर 1 वाइट 3 तर्ट लोग तक हम लोग देख लिए यह फर्स्ट लोग सकेंड लोग फर्फ्लोग को देख लिए अब फॉर्थ लोग को देखे हैं यह एंड रूट के यानि की यान किसी भी नमबर के पावर जो या जो लौ है इसको पीछे देख चुके हैं या दोनों को ही चीज है इसलिए फोर्ट लौ भी फाइनल होगे है अब हम दो देखेंगे दो नमबर फाइब कि किसी भी नमबर का पावर यदि निगेटिव हो इसका वैलू क्या होता है कि यानि कि दो फाइब है कि एक पावर माइनस है इस इकवाट तो क्या होगे तो न यानि कि एक पर शिफ पावर एन पैसे है तो को पावर अगर मायनस 3 हो तो ऊंपर इसको दिख सकत है one by two का पावर three एसे सेवेन के पावर अगर माइनस 3 है इसको दिख सकते हैं सेवेन के पावर ओ सुरी वन बाइट सेवेन के पावर 3 ठीक है उसी तरह से 6 लॉग या 6 लॉग क्या है 1 के पावर माइनस 1 इस इक्वार टू 1 बाइट यानि कि यहां हम दो देखिते हैं जहें एके पावर–1 इस इक्वार 1 इसको हुआ है यहां भी एक्वार-1 गद्यूक लैजीan ने मीशिकरेना वत्तुति है पावर इसको बिच्वार 1 डिक्वार बो吧 desse बर लक्रवा गें कि पर हां इसको नहीं कि अपर नहीं सकते हैं तो अब आप लोग इसको सब्सक्राइब इसके बाद हम लॉव नॉबर 7 और 8 देखेंगे, लॉव नॉबर 7 क्या है, AB के पावर N is equal to A के पावर N into B के पावर N, याने की, जांपर देखेंगे, इसे 3 के पावर 1 by 4 into 5 के पावर 1 by 4 is equal to क्या हो, तो देख रहा है, जो बेस 3 के पावर 1 by 4 है, into 5 के पावर 1 by 4 है, याने की, बेस अलग, दोनों का बेस अलग है और पावर सेम है, इसमें क्या करेंगे, बेस अलग हो, पावर सेम हो, तो बेस को मल्टिक्टाइप कर देते हैं, पावर वही राजत है, इसलिए 3 into 5 के पावर, कितना हो जागा, 1 by 4, यानी की, 15 के पावर 1 by 4, ठीक, एक और एक जाम कर देखते हैं, एसे मालने के, 2 के पावर 3 into 7, 5 के पावर 2, 5 के पावर को नहीं, is different हो, पावर सेम हो, तो इस पॉंदो जीख सकते हैं, 2 into 5 के पावर 3, is equal to क्या हो जाना, 2 5 to 10, 10 के पावर 3, यह आपका क्या law number 7 है, अब law number 8 को देखते हैं, एट में क्या है, law number 8, एट में क्या है, तो बेस पावर की उपर पावर, यानि की, law number 8 क्या है, एक के पावर 3, अगर उसका पावर n हो, तो इस पॉंदो क्या का दर बेस वरीड आता है, पावर मंटिप्लाई गर दो, n है, ऐसे मैं एक एक जाम कर लाएं, तो के पावर 3, और इसका पावर 5 है, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं, तो के पावर 3 इंटू 5, यानि की, तो के पावर 4 है, तो क्या करेंगे, बेस वरीड आएगा, पावर में 4, मगर पावर के उपर पावर हो, तो क्या करते हैं, जो मर्डिक आई करते हैं पावर को, तो 4 इल्टू 1 बाई 4, 4 से 4 हतम कट गिया, तो क्या बचा, 3 के पावर 1 यानि की, एक और एक ज्याम उपर देते हैं, जैसे कोई कुश्यन हो, जैसे 3 के पावर, या 1 बाई 3 के पावर 4 और इसका पावर 4 हो, जैसे में 1 बाई 3 के पावर 4 और इसका पावर 4 हो, उँन का पावर 4 हों, इसको love करते हैं, ठीक हाँ, फोटिखन सबून सबून के उन का पावर 4 गोटिज़टस का वर्यून स्बार साथ, और उसका पावर 5 और उसका पावर 5 के पावर 100 लीकि उसका बीके रिचल्टरस yılगा, तो 1 कह 1 पावर फोल्ड द्रेख सकते हैं 2 उमने ठिरी का पावर है और इस को का पावर भी 4 है है जाह इसका पावर हम लोग 2 का देते श्री जाह सौ आगे ऐगे 1 की Yok not number जो नौर नूमबर 15 देखिए नहीं है लौन नौर 15 देखिए कि a by b के पावर n है तो a के पावर n by b के पावर n यानि कि a के पावर base दोनों का अलग अलग है power दोनों का स्रीम है तो base वाइल आगा power इसको फोर निक सकते हैं और इसका पावर कितना है तू और इसको स्वाब करें तो 1 by 3 के पावर 4 into 2 4 into 2 यानि कि 1 by 3 के पावर कितना वाजागा 4 कुझा अब हम लोग क्या करते हैं या रूल नमबर एक भी देख लिए अब हम लोग देखेंगा रूल नमबर 9 रूल नमबर 9 क्या है कि एक पावर m into a के पावर n इस एक पावर m plus यहाविया फर्मूला जो हम्नों सेवन् लाज में पढ़ चुक ए इस वर्मूला को खंट है तो इसको जांते हैं फिर गोड़ानारी पनाए गिया है तो हम लोग देखें कि A के पावर M into A के पावर N is equal to A के पावर M plus N यह दे मैं एक जांपा लेके चलते हैं question 1 3 के पावर 5 into 3 के पावर 2 is equal to kya हो जा देख रहा है दोनों का base same है power different base same हो power different हो तो क्या करेंगे base वहीड आ जाएगा और power to add button 5 plus 2 यानी कितना हो जाए 3 के पावर 7 जैसे मैं माल लेते हैं 3 के पावर 1 by 4 है I into 3 के पावर 1 by 2 है इसको पैसे पावर 3 के पावर 1 by 4 plus 1 by 2 यानी कि 3 के पावर LCM निका लेंगे 4 और 2 का जाए कितना होगा 4 होगा तो 2 के पोर बंजा 4 तो 1 plus 2 के पावर तो और 2 बंजा 2 कितना हो जाए 3 के पावर 3 by 4 कि पूस्चन नंबर क्या हो गया फिर इसी तरह इसी से या दो नंबर है तो दो नंबर है जिसका बेस से में पावर डिफरेंट हो तो पावर को प्लस कर दियें उसमें भी जैसे में एक पूस्चन लेकर चलते हैं जैते मैं a के पावर n into a के पावर n into a के पावर p into a के पावर q इंटू एक पावर इतना ही टेकर चलते हैं a के पावर n into a के पावर n into a के पावर p into a के पावर q जैसे में देख रहें कि सभी का डिफरेंट बेस जो आश्क्रेम है पावर डिफरेंट है तो बेस वही रहा जाएगा पावर को हम लोग क्या करेंगे आइड कर देंगे 2 into 2 का पावर 1 into 2 का पावर 4 इस हो क्या लिजेंगे वेस वाइड आएगा यानिकी 2 का पावर 3 plus 2 plus 1 plus 4 अनिकी 2 का पावर 3, 2, 5, 1, 6, 4, 10 इसका रिजेंट क्या है? 2 का पावर 3 है लोड नॉम्बर 10 देखते हैं लोड नॉम्बर 10 10 में क्या है? ये a का पावर 10 by a का पावर 10 is equal to 10 में क्या होगा थे a का पावर m minus यानिकी यह multiply में तो और यह divide में तो base same हो, divide में और power different हो तो base y आता है power subtract होगा इसको यार कर लिजेगा, देख कर ही आपको all question याद हो जाएगे सभी formula आपको देख कर ही याद हो जाएगे सभी लोग आपको देख कर याद जाएगे और इसको या mathematics के formula को याद करने की दुरत नहीं है इसको क्या करेंगे? तो question बनाते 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 हमें याद हो जाती है याद करिएगा इतना formula है जिन्दी भी जाएगी वलकि एक भी formula आपसे याद नहीं हो तो question बनाएगे question को sort कि जब मैनात कीजिए आपको formula फूद याद हो जाएगा SME कहीं हमको लेके चलते है 3 का पावर 5 by 3 का पावर 2 is equal to tau 3 का पावर 5 minus 2 यानिकी 3 का पावर 3 इसका निकल प्याएगा 3 का कि इतना होता है 27 ठीक है तो law no.10 भी टेक लिए दोट कर लिजी इसको दिवाइड को लोग कर हम 10 देखें उसमें डिवाइड के पावर में अगर question यह question है a के पावर 10 divide अगर a के पावर 10 वह तो उसको कि हम दो लिखे a का पावर m minus n यह अभी law no.10 है यह a के पावर m divide अगर a के पावर n हो तो उसको भी हम दो क्या लिखते है a का पावर m minus n यानि की 2 का पावर 7 दिवाए 2 के पावर 3 हो इस का पावर 7 minus n यानि की 2 का पावर 4 इसका रिजर्ट का पावर 4 इसका रिजर्ट का पावर 4 कि क्ता होगा तो 2 का Q होता है 8 और 8 में फिर 2 से multiply करतेंगे तो क्या हो जागा 60 में यानि 2 के पावर 4 मतल क्या होगा 2 x 2 x 2 x 2 तो 2 को अगर 4 x multiply करतेंगे तो इसका रिजर्ट इक राएगा 60 राएगा ठीट है आगे हम लोग देखते हैं लोग नमबर 11 इसको नोट कर दीजिए आप लोग लोग नमबर 11 देखेंगे इसमें दिया हुआ एक पावर m by n कोई कुस्चन है एक पावर m by n एक पावर अगर m by n हो कैसे हैं तो एक जामपर लेकर चलते हम इसका रिजर्ट क्या दिया है एक पावर अगर m by n हो तो या को हम दो लीख सकते हैं एन रूट a का पावर m या एन रूट a का पावर m क्या मवाए चीज़ है यह से नहीं एक पावर का पावर को एज़्ञांपर लेकर चलते हम लोग यह 4 का पावर 3 by 2, 4 का पावर 3 by 2, 4 का पावर 3 by 2 हो, तो हम इसको, देख रहा है, 4 का पावर 3 by 2 है, इसको इसको लिख सकते हैं, 4 का पावर 3 into 1 by 2, law number 8, कि A के पावर M, उसका पावर M था, तो हम दो क्या किया था, A के पावर M किया, तो अगर इस पावर में कुशन होती है, इस पावर में लिख सकते हैं कि नहीं, तो 4 का पावर 3 into 1 by 2 है, इसको लिख सकते हैं, 4 के पावर 3, इसका पावर 1 by 2, याने कि 4 का इतना होता है, 64, एक है, और पावर में 1 by 2 है, तो पावर में 1 by 2 हो, इसका मतलब होता है, लो नमबर आप लेखने के लिख सकते हैं, तो इसको रूट याने कि पावर में 1 by 2 है, तो इसको रूट ए लिख सकते हैं, एक पावर में 1 by 2 है, तो इसको रूट एक लिख सकते हैं, तो इसको रूट के लिख सकते हैं, 2 by 2 होता है, ठीक है? जही स्पावर में लिटे है तो वही बात इस पावर में बनाते है यानि की और इसे 4 का पावर 3 बाई 2 ही था ठीक है? तो इस पावर लिख सकते हैं 4 का पावर 3 इंटू 1 बाई 2 इस पावर लिख सकते हैं कि नहीं? इसे 4 का पावर 1 बाई 2 का पावर 3 यानि की और इसक्वार रूट 4 इसका पावर 3 तो किता हो जाएगा? 4 का इसक्वार रूट 2 तो का पावर 3 यानि की दोनों केस में रिजांज किता है? इस आईसे बनाते हैं फिर भी 8 आएगा इसे बनाएके फिर भी 8 यानि की दोनों और टायक इनसर कितना है? या स्याम है ए तो अब लुब नूबर हम नवर 11 बीदे लिए इसको नोड कर लेते हैं हम लोग इसके बाद लुब वर लेते हैं यह एंगर क्या है एबाई बीके पावर माइनस एडिगाए वी बाई एक पावर एंड यारी किसी श्राक्षिनल नुम्बर हम दो देखे थे यहां वही कुष्चन है माले ते यह पुरा कर्व में है इसना पावर निगेती है तो नॉम्बर तो वाई आउसका पावर को देखे नमबर प्लड दिये यहां भी नमबर को दिये और यहां भी वही कांदी है और यहां सब्सक्राइब कोई बात बहुत से नहीं है तो जैसे एक जांपर में हुआ है यह बाई बी के पावर माइनस न है तो नॉम्बर को प्लड़ती है पावर को जाटी हो गया भी बाई यह के पावर को न हो गया तो तो पुस्ष्ण देख लेते हैं तूर बाई थी य पावर अगर माइनस तू हो तो आप इसको जीख सकते हैं क्या है त्री बाई टू पर पावर एक है एक और पुस्ष्ण देख लेगा है त्री बाई टू सा पावर तरी माइनस 5 हो तो इसको जीखेंगे तो 2x3 अब पावर माइनस 3 ही है इसको जीख सकते हैं 2x3 का पावर माइनस 2 था तो गया लिए कि किसिनाफर का पावर यादी निगेटीव हो तो नफर को क्लूट रतेटे या पावर ऑदीन पावर को ढवावत है कि अब इसको सॉल्व कर रहे हैं तो 3 का स्वार या हम दों देख चुके हैं लॉर नमर 15 रखिए एक बाई बी के पाउर न था तो 1 के पाउर न भाई बी के पाउर न इसाहिए 3 बाई 2 के पाउर न है तो 3 के पाउर 2 अब हम लोग इसको नोट कर लिजें अब हम दो देखेंगे लौ नमबर 12 यह नहीं है अब इसके बाद देखेंगे लौق 13, take a look at law number 13 later, if x ke power, a good a, x ke power a is equal to y then x is equal to then x is equal to y यहां देखें, law number 30 में क्या एक्स के पावर 3 is equal to y हो, तो इसका result क्या था है, x is equal to क्या होगा, तो y के पावर 1 by 1, ऐसे में एक एक एक्स के पावर 5 is equal to y, अगर y है, तो देखें, एक्स के पावर 3 है, is equal to y होगा, तो y के पावर 1 by 5, एक और पूशन देखें, आलत है, x के पावर 3 है, is equal to y है, तो देखें, x is equal to क्या होगा, y के पावर 1 by 3, इसको note कर देखें, अब लॉड नम्पर 14 देखें, अब लॉड नम्पर 14 देखें, n root x के पावर a is equal to क्या होगा, तो x के पावर a by 3 है, अब लॉड नम्पर देखें, q root 125 तो पावर 2, तो पावर 2, तो इसको शॉड गरें, तो 125 तो पावर 2, तो इसको शॉड गरें, तो 125 का पावर, सिरी है कि इसको 1 by 3 दिख सकते हैं कि नहीं, लॉड नम्पर 14 देखें, तो इसको नम्पर का पावर 1 by 3 करते हैं, उसी तरह q root 125 है, तो 125 का पावर 1 by 3 दिख सकते हैं, और इसको बोल का पावर कितना है, 2, अब इसको कोई भी exponent में कोई भी question हो, तो सबसे पाले process कीजिएगा जिए उसको और prime factor करते हैं, उसको हम लोग factorize करते हैं, तो 5 into 5 into 5 दिख सकते हैं, अब इसका पावर देख रहे हैं, 1 by 3, तो 1 by 3, तो 1 by 3, तीक है, और इसका पावर कीजिए है, 2, तो देख रहे हैं, 5 का Q, तो 5 का Q, तो पावर 1 by 3, तो अब लोग कुष्ण को बढ़ चिक्रें पीछे, जे पावर की ऊपर जा पावर, तो अब लोग को क्या करते हैं, बेस वही राजाता है, पावर को मंटिक्लाइ करते हैं, तो 5 का पावर 3, इंटू 1 by 3, इंटू 2, 3 से 3 कट गया, इतना या 5 का पावर 2, यानि 5 पावर 2, इतना अगर 25, या आपको नहीं देखिया हैं, जागा किसी नंबर का पावर अगर 2 टाइम से अधिक हो, तो अब लोग क्या करते हैं, जैसे में, एक कुष्ण अम लोग इसको अधिक हो, नोड कर लीजा को देखिया, और कर लीजा, जैसे में, पिल फिर फार्मूला देखि़ी जै, हम याँ या दिया है, कुछ अलग से फीर फार्मूला लिखे हैं, तो 15 तर तो पावर बता चुके थे, 15, 17, और 18, तो इन फार्मूला लिखे हैं, तो पावर 6 पावर, आप दोनों आपकों बता चुक है या प्रोटिम बता दिया प्रोटिम बताने की जवरत में यह क्योंकि पीछे इतने कुर्श्चन में हम इसको बता चुक है ठीक है सबी हो गया है अब हम लोग 16 17 ने पढ़ चुक है पीछे 18 देखने की वह गया एक पावर के हैं इसका पावर यादि एल न हो अगया पावर है तो अबसा पावर एल इसका पावर मोटिपला न कर देखने तो अगया करेंगे? पावर को उपर पावर को मुटिक्लाई करते तो उसी तरह पावर को उपर इंफिनिटी टाइम से पावर हो पिरुकु उसको क्या करेंगे? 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 जैसे अगर बेस सेम हो, पावर अगर डिफ्रेंट तो इंफिनेटी टाइम तो प्रियो उसको चैटने के पावर को अब लोग मुल्टिप्लाई निकाएगे A का पावर M, N, P, Q, सभी क्या एक दूसरे के, एक दूसरे से एक मुल्टिप्लाई के पावर है तो जो में कुष्चन देखे, 81 का पावर, एक कुष्चन है, 81 का पावर, minus 1 by 2, 81 का पावर अगर minus 1 by 2 है, इसका पावर, यादि minus 1 by 4 है, और इसका पावर, minus 1 by 4 है, और इसका पावर, जड़े 2 हो, तो इसको कैसे सॉल्ब करते हैं, इसमें बताया है, आपको पीछे कुष्चन है, जो कुमर रहे है, एक्स्पोनेंट का कोई भी कुष्चन हो, पोसिज कीजिएगा, जो उसको उन्लों फैक्ट राइज करते हैं, तो एक्स्पोनेंट का कोई अगर हम इसको फैक्ट राइज करते हैं, तो अगर हम इसको फैक्ट राइज करेंगे, तो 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 इसको फैक्ट राइज करेंगे, इसको 81 और 3 का पावर 4 लिख सकते हैं इसका पावर माइनस 1 वाइट 2 है तिका है इसका पावर माइनस 1 वाइट 4 है और पावर इतना है 2 तो आप देखिए पावर को पावर आता है और अब इसको पावर माइनस 1 वाइट 2 तो अब देखिए पावर अगर के इसको अगर इंटू करते हैं तो क्या होगा। जिरी के आप अपार मठी और उपने नुम्रेटर तो सब काधा में नुम्रेटर माइनस वन इनको माइनस वन है। दोनों को मठी करेंगे। तो या ओन ही होगा। इसका इसके रीजाल पितना होगा। फिरी होगा। कि अब हम आप लोग को कुछ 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 दे देते हैं होंबा के लिए कुछ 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 दे देते हैं इसको आप भर्से बना के लाईएगा इसको नोट कर लेजिए अब इसको आप इसको आप पूस्ट्राइए नहीं बनेगा इस सारे कुरूशन अपने में इस्तेंडर कुछ कुछ दिए पीजी भी है इसको आप नोट कीजिए गार और बनाएगा इसके बाद पिर अगले विडियो में लो इसके बाद वाले क्लास को देखिए।